है लो स्टुदेंट्स मारा आछाँ तर्म और शक्त पासओ वह सेंदर होगी इन दीt्रमिनेट्स परनेलź उसके आएं जा करती है और जाओara मुझके कुछ next question वो करके देख लेते हैं यह हमारे पास वो question जिनको बच्चों करते वक्त काफी दिक्कत आती है तो जो पहला हमारे पास first question है इसकें तर question क्या हमारे पास limit x approaches to 0 a raise to the power x minus 1 divided by b raise to the power x minus 1 अब यह चीज वोखने इस पहले आपने यह देखने की हमने यह दो चीजे पड़ी थी कि जो पहले हम question पड़े यह तो हमारे पास कीस type form बणजा जीरो बाय जीरो की form या फिर हमारे पास कीस type form हो infinity by infinity अब यह आपने पता कैसी करना है हमारे पास वो लिमीट वो सब्स्टिटूट कर दो आप X की जगपे X की जगप रखे A raised to the power 0 यह इसके नदर कोई finite number है A हमारे पास क्या कोई finite number तो कोई finite number की power 0 करोगे तो 1 और 1-1 0 अब 0 by 0 form है तो मैं इसके उपर LH rule apply करना पड़ेगा तो क्या करोगे applying LH rule अब LH rule आपको उखल बता तो क्या करना में LH rule के अंदर numerator का अलग से separately derivative करो और denominator का अलग से दोनों का अलग से derivative करने के बाद दोनों फिर limits substitute करो और देखो 0 by 0 form बने तो आप continuously इसी pattern को repeat करो otherwise अगर यह form आपको कहीं पर भी खत्म हो जाए तो हमारे पास क्या जाएगा इसका answer तो करो 1 minute तो सब से पहले A की power X तो limit X approach A की power X का derivative करो A की power X into log of A 1 का derivative क्या अगा मारे पास 0 divided by B raise to the power X into log of B यह हो गा मारे पास derivative अब करो इसके अंदर put X को अगर 0 put करो A की power 0 1 B की power 0 1 तो यह 1 into log A लोग A निच्चे 1 into log B लोग B तो क्या बच गया मारे पास यह log A divided by log B तो यह मारे पास बच गया अब यह आप limit लिमिट देखो इसके अंदर X को 0 तो यह लिमिट तो अट गी यह चीज़ा मारे पास कीतना बढ़ गी यह मारे पास 1 और इसके ओपर लिमिट ने काम करना है क्योंकि इसके अंदर मारे पास X प्रेजेंट ही निए तो क्या नस्पर होगा इसका मारा लोग A divided by log B अब जो second question मारे पास है second question क्या है देखो यह एक important question है तो क्या चीज़ इसके अंदर है इसके अंदर आपको से पहले तो X इन दिखाई दे रहे होगा कुछ ही वच्छे मों तो यही निसमा रहे होगा इसके अंदर derivative करें किसका किसके respect derivative करें अब यह चीज़ आपको पता करने देखो यहां से जो भी इसके अप्रोच करें A प्रोच इस टू B यानि कि जो X जो A है आपका वो तो क्या होगा independent variable और जो B है वो तो मारे पास क्या इसके अंदर कोई constant है बी क्या मारे पास इसके अंदर कोई constant यानि कि आप यह मान सिक तो X की ज़गा पर काम करें आपके वास A जो मारे पास किसके ज़गा काम करें X यानि हमें जो derivative करना वो A के respect ही करना है और B क्या मारे पास इसके अंदर constant है अब सबसे पहले तो variable तो मारे कौन काम करेंगा अब सबसे पहले हमें क्या पता करना कोड़ C टाइप की फोर्म में या तो simplify होके इसका नसुरी आ जाएगा या फिर मारे पास 0 by 0 फोर्म बनेगी या फिर इनफिनिटीव बाइ इनफिनिटीव फोर्म बनेगी या में कैसे पता काना इसकेंदर आफ सबस्टिटूट करो A की जग अपर क्या रखो B एक ही जग आफिक एक ही जग आफिक एपकर प्रहर को जीरो विग निचे रखक दो एक ही जगका बी LH rule तो limit A approaches to B तो को रेवट्व हो वरीबल कोण आ हमारे पास A यानि X की पावर constant है जैसे X जी treat करते हो ना जो X की पावर 2 का डेवट्व क्या आता है यानि X की पावर 3 X की पावर N का डेवट्व क्या आता है एक पावर बी माइनस वन हो गया, अब यह क्या आपके पास, यह constant की power variable, constant की power variable दोसे आपने यह रहा कोशन, एक पावर एक्स का derivative पड़ है, एक पावर एक्स का एक पावर एक्स इंटू लोग है, तो अब यहाँ पर आपका variable देखो, variable की ज़िए को अब पावर एक बावर एक क्या variable की, पावर ही variable, जब variable की पावर ही variable हो, तो इसका derivative हमें अलग तरीके स्करना होता है, यह अपने प्लस टू में भी कौशन करें, उजिसे हमारे पास क्या है, ज़िए आपने मानलोग Y, मैं लेट कर लिएक्स की पावर एक्स यह अपने derivative पड़ा होगा, तो यह स्वाल क dx, u into v, x का होगा 1, log x, as it is, next में x को रखिलो as it is, और log x का होगा 1 by x, x से x कैंसल, तो क्या होगा मारे पास, 1 plus log of x, लेकिन अमें क्या अगना हमें तो इसका derivative हो, इसका derivative हो, इसका derivative हो, इसका derivative हो, यह का derivative, तो 1 by y, तो x यह उदर जाए करें, आपका multiply, तो उदर कौने चाए dy by dx, y इदर जाएगा, multiply y की value, put कर दे उपर से, तो dy by dx, क्या बने क्या मारे पास, x raise to the power x, 1 plus log of x, तो अब मारे पास, यह तो x की power x था, लेकिन मारे पास question में क्या variable कोण a, तो a की power a, तो आप x फो फिसरी place कर दो एसे, तो क्या बने का a की power a, into 1 plus log a, तो क्या बने का a की power a, into 1 plus log of a, तो यह हमारे पास बने का, तो किसका a की power a का, अब क्या b की power b, तो b दो constant है, और constant का डाटिविटी का हमारे पास 0, तो यह क्या होगा 0, तो minus 0, देखिए दो ऐसे रिखना चालों, अब करो इसमें put, तो क्या रखोगे, a की जगा b substitute कर दो, तो एक जगा b रखोगे, तो b की power b minus 1, और b की 1 power ये, तो b की power b minus 1 और 1 power ये तो add होगे, क्या बेग besser b, तो यह आँ आप रखोगे, तो यह b की power b into log b और निचे क्या रखेगा आपके वाशे, b की power b into 1 plus, तो यह क्या रखेगा, अब क्या रखेगा आपके वाशे है, b की power b, PRESIDUS 1 और ये B आःणा बी, निईचे काहि आगा बी की पार बी और ब्लस लोग बी तो यह खेंगा है आगा है मारेपास तो यह सक्ता है यह फाइनर रागा So अधर में भी असे आप बीए स्वेस्टेशर में तो इसके मत्या जाया है यह रगा स्वार ब्लस लोग बोफ कि यह हमारे पास किया होगा इसका final answer बस इस को टाइब के ने आपको यह जाना कि आपको available कौन वर्यबल में ऐसा वही होगा जो approach करेगा तो इसके इंदर को न प्रोच कर से आपका एक तो एक आपका variable का काम करेगा और बीस के इंदर किसका आपका constant का काम करेगा तो अब इसके बाद हमारे पास यह तो दो question थे जिनके अंदर हमें variable में भी doubt हो सकता है या फिर माले इसके अंदर कुन सा formula यूज करोगे तो next जो अलग type के question हो और देखते हैं इसके अंदर दो-तिन question तो जो next question हमारे पास question number third हो क्या question number third limit x approaches to 0 sin hyperbolic x minus x divided by sin x minus x time cos x जो fourth question limit x approaches to 0 tangent x minus x divided by x square into tangent x तो पहले इस question को solve कर लेते हम इसको solve करने पहले आप यह देखो कौन सी form बनेगी तो यह जो question में पहले आपको 0 by 0 form करा रहा हम इसके बाद करेंगे infinity by infinity तो रखो sin hyperbolic 0, 0 0 x गें 0 होगे 0 minus 0, 0 ठीक अभी sin x किज़ 0 होगे sin 0, 0 ठीक अभी यह आपर x किज़ 0 होगे तो cos 0, 1 0 into 1, 0, 0 minus 0, 0 तो यहनी 0 by 0 form कोन सी form बनेगी मारे बस 0 by 0 form बनेगी ठीक अभी तो अब आपको इसके उपर क्या करना पड़ेगा apply करोगे lh rule lh hospital rule तो करो limit x अभी तो 0 क्या मदलब नुमेरेटर का अलक्से डरिवेटिव और देनुमेरेटर का अलक्से डरिवेटिव sin hyperbolic का डरिवेटिव cos hyperbolic x x का डरिवेटिव 1 divided by sin x का डरिवेटिव cos x minus तो यह इंटो इस x का डरिवेटिव 1 cos x कोरकलो as it is plus का निशान x कोरकलो as it is cos x का minus k sin x क्या अगा minus k sin x तो यह मारे पास इसका डरिवेटिव रखो cos hyperbolic 0,1 cos hyperbolic 0 कितना तो मारे पास 1 1 minus 1 0 उपरदो आपका 0 बना cos 0,1 यह आपका बनेगा 0 ठीक है यह cos 0,1 आगे निशान किसका minus का 1 minus 1 0 तो कॉनसी form बनेगा आपके बास फिर दोबारा से 0 बाए 0 form यह बनेगी ठीक और अगर यह bracket खोल लग दे minus का यह plus का यह से cancel भी हो जाएगा मारे पास इसमें रखके देख लिए x है मारे पास x को 0 रखें 0 cos hyperbolic x का sin hyperbolic x 1 का 0 divided by इसका क्या होगा x into sin x यह इंटो भी से x को रखें x का मालो कर दो x का कर दिया 1 और sin x as it is फिर करोगे x को रखें as it is sin का किदना होगा मारे पास cos x तो रखो sin hyperbolic x sin hyperbolic 0 0 sin 0 0 और यहां पर x को 0 रखोगे तो 0 into 1 0 तो दो बारा सी क्या परमणगे मारे पास 0 by 0 तो फिर एक बार फिर अपलाई करोगे limit x approaches to 0 sin hyperbolic x का कितना होगा मारे पास cos hyperbolic x divided by sin x का कितना होगा मारे पास cos x इसका फिर x u into v से करोगे तो x का करोगे पहले x का करोगे तो 1 cos x रखा हमारे पास as it is next x का करोखलो as it is और cos का करोगा minus k sin x x minus k sin x तो रखो x को 0 रखों cos hyperbolic 0 1 यह term क्या बन की 0 उपर दो मारे पास 1 आ गया तो यह x को 0 रोंगे 0 यह भी cos 0 1 cos 0 1 1 plus 1 2 plus 0 2 और उपर की दर हमारे पास 1 तो की दर आ अनस्वर आगै मारे पास 1 by 2 यह हमारे पास क्या होगा इसका final answer तो यह iniin आपकी 0 by 0 form क्या होगी खतम होगे तो यह हमारे पास क्या होगा इसका final answer एक जो question number 4 अब और देख लिए ते this question number 4 क्या माषब से पहले तो आप इंदर देखना किया मारे पास है रेको x को 210-0-0 कि मा dobrin पूंस जी Aware गजी तो यह पर लखने से जिरो टो एंद तो आपलाई करोगे अपलाई एल फिटल है रूल तो दी मिटा एक्स अप्रोच इस तो जीरो 10x का क्या होगा हमार पास सीकेंट स्केर एक्स X का 1 अब यह चीज है इसको solve करने पर ले मैंने एक दिन आपको यह चीज भाए जी 10X by X हो या फिर sinX by X हो या फिर X by sinX तो वो चीज है महारे पास ऐसे कि मालो इसके angle कितना है इसका X X से multiply कर दो हूँ और X से divide कर दो तो यह हो गया तो अब इसके उपर यह जो limit यह अलक्सी सका नस्वर कितना देगे मारे पास 1 तो इस चीज को आपटाए दो इसके अंदर एक X की पाओर बट जाएगे आपको आपको आस तो क्या बने का X क्यूब और X क्यूब का derivative कितना आपको यह X स्केर तो यह चीजा मारे पास बनगे अब इसके अंदर रखो सिकेंट जिरो वन ठीक है भी 1 माइनस 1 जिरो X को जिरो रखें जिरो तो क्या फोम बने 0 बाई 0 फिम फोम फिर से बनगे मारे पास तो फिर दुबार आप लाई करोगे 2 बार लिखने के जरू दो बार लिखेंदो अपफ ए में X लिम इस प्रोच ही जरू 2 sec x sec x का फिर sec x tangent x sec x tangent x 1 का क्या जिरो पास 0 6x 6x अब यह जो X है अब इसको अगर देखो अलग लग आप लिमीट कोल सुकते जो भी हर function पे लग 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 जाएगी इस portion के लग से देखूंद इस portion के 10X by X र limit लग रही X approach रही 20 क्या बनिगा हमारे पास? 1 बनिगा कितना बनिगा हमारे पास? 1 तो बची क्या हमारे पास? बस limit X approach is to 0 और ये बनिगा 2 से cancel होगा 1 by 3 into sec and square X अब secant 0 हमारे पास कितना 1 तो 1 into 1 by 3 तो कितना अंसर हैगा हमारे पास 1 by 3 तो यह हमारा इसके अंदर final answer है तो यह हमने इसके अंदर कुछ question किये अगर कोई भी problem हो तो आप हमें comment में बता सकते हैं